बड़ी खबर आ रही है, दुनिया के कुछ नामी परमाणु वैज्ञानिकों के एक संगठन ने बहुत बड़े परमाणु खतरे की चेतावनी जारी की है। अमेरिका के संगठन का कहना है कि अगर पुतिन ने यूक्रेन पर परमाणु बम दागा तो यह बहुत बड़ी गलती होगी, क्योंकि फिर अमेरिका और NATO भी अपने न्यूक्लियर बम मैदान में उतार देंगे। यूक्रेन पर हमला करने के बाद रूस कई बार अपने परमाणु हथियारों की धमकी दे चुका है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया सकते में है कि कहीं न्यूक्लियर वॉर छिड़ ही ना जाए। लेकिन बड़े परमाणु वैज्ञानिकों के भी यही डर को भी यही डर के भी ये डर जताने के बाद खतरा बहुत बड़ा हो गया है। जसप्रीत हमारे साथ कीव से जुड़ रही हैं। जसप्रीत, क्या पता चल रहा है वहां पर?
जी किशोर, फिनलैंड और स्वीडन के सीन में आने के बाद परमाणु हमले की खबरों ने जोर पकड़ लिया है। बुलेटिन ऑफ एटॉमिक साइंटिस्ट की रिपोर्ट में यह आशंका जताई गई है कि अगर पुतिन परमाणु बम गिराते हैं तो उनको इसकी भारी कीमत चुकानी होगी। मतलब इसको इस तरीके से समझा जाए कि NATO रूस को उसी की भाषा में जवाब देगा और उसके सैन्य ठिकाने तबाह कर देगा।
यानी परमाणु जंग का खतरा हवा हवाई नहीं है, बल्कि बड़े बड़े Nuclear Scientists की भी रातों की नींद उड़ी हुई है। अमेरिका के संगठन bulletin of the atomic scientist ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि अगर यूक्रेन को जीतने के लिए पुतिन ने वहां परमाणु बम दागा तो अमेरिका और बाकी NATO देश भी यूक्रेन में रूस के ठिकानों पर एटम बम गिराने से पहले एक बार नहीं सोचेंगे और फिर ऐसी परमाणु जंग छिड़ेगी जो इंसानों के वजूद के लिए ही खतरा पैदा कर देगी। इतना ही नहीं, bulletin of the atomic scientist से जुड़े वैज्ञानिकों ने यह भी कहा कि अगर रूस यूक्रेन पर परमाणु हमला करेगा तो उस सूरत में NATO के पास चार ऑप्शन होंगे। पहला तो यह कि वो रूस की सेना पर यूक्रेन की सीमा के अंदर या बाहर एक या फिर कई परमाणु बम गिरा सकता है। दूसरा, NATO रूस की सेना पर गैर परमाणु हथियारों से भी हमला कर सकता है। तीसरा, वो यूक्रेन को हथियारों की सप्लाई जारी रख सकता है। और चौथा और आखिरी ऑप्शन, वैज्ञानिकों का कहना है कि हो सकता है कि पुतिन के हमले के बाद NATO यूक्रेन पर ही जंग खत्म करने का दबाव डाल दे। परमाणु वैज्ञानिकों का मानना है कि अगर अमेरिका और NATO ने दूसरा, तीसरा या चौथा विकल्प चुना तब तो फिर भी ठीक है, लेकिन अगर उन्होंने पुतिन को ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए परमाणु बम गिराने वाला पहला ऑप्शन अपना हथियार बनाया तो फिर शायद इस दुनिया को कोई नहीं बचा पाएगा। और सबसे ज्यादा डराने वाली बात जो इस रिपोर्ट में सामने आई है वो ये कि अगर NATO ने यूक्रेन के अंदर ही रूस की सेना के ठिकानों को निशाना बनाया तो तब भी उतना नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर उसने रूस की सीमा के अंदर घुसकर परमाणु हथियार चलाए तो फिर ये युद्ध बेकाबू हो जाएगा, क्योंकि फिर ये जंग रूस वर्सेस यूक्रेन नहीं बल्कि रूस वर्सेस NATO में बदल जाएगी। और NATO का मतलब है अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी जैसे तीस देश। जब इतने देश लड़ेंगे तो वो होगा तीसरा विश्व युद्ध। मतलब परमाणु बम चलाने का एक एक्शन दो देशों के बीच की लड़ाई को विश्व युद्ध में बदल देगा। इसी वजह से परमाणु वैज्ञानिकों का कहना है कि पुतिन यूक्रेन पर काबू पाने के लिए एक परमाणु बम गिराएंगे और उसकी कीमत उन्हें अपनी जमीन पर परमाणु हथियार के वार से चुकानी पड़ेगी, जिसमें किसी का फायदा नहीं होगा।